हलो इस्टुएंट्स स्वागत है आप सभी का अपने यूटूब चैनल जैकपूर पे तो आज के इस वीडियोस में हम लोग बात कर रहे हैं क्लास 5 के गनित के बारे में objective सवाल जो आपके exam में पूछे जाएंगे सभी सवालों को include किया गया है जो जो important होगा आज के इस वीड सवाल आप लोगों को बताया जाएगा ठीक है ना तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज करने से पहली बार आ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे घंटी के बैल आइकन को दबा देंगे अगली वीडियो के notification को पाने के लिए यदि आप हमारे WhatsApp गुरूप के साथ जुन हम देखे सबसे पहले एक तरह का यहां पर यहां पर डॉट दिया इस चिन को क्या नाम दिया जा जाता है ति कलेगे दो डोट ऐसे बीच में बिच में बिंदू कहते याद रखिएगा श्री से मिलकर बनती है टो रेखा जो है वह बिंदू सी मिलकर बंती है ně지, . rotation, change, switch, dig, अगर इस बिंदुन को सटा दीजेगा, तो यह क्या बन जागा, यह लकीर बन जाएगा बने गânah, तो रेकाव किस से बनती है, बिंदुहों से मिल कर बनती है, रेखा खंड किसका भाग है, है आपको खंड बन गया, तो यह किसका भाग था है, एक पहले तो रेखा ही न कीचे थे, बाद में यह खंड वा, तो रेखा खंड भी किसका भाग होता है, रेखा का ही भाग होता है, रेखा का ही भाग होता है, रेखा का ही भाग होता है, रेखा खंड में कितने अंत बिंदू होते हैं पुस्तक के किराने का अकार कैसा है, रेखा खंड के जैसा है, पुस्तक है, माली जे ये बुक है आपका, ठीक है, ये बुक है, इसके किनारे का जो अकार क्या है, रेखा खंड है, एक छोर यहां पे अंत हुआ, एक छोर यहां पे अंत हुआ, ठीक है न, तो रेखा खंड का मत तक जाने वाली रेखा क्या कहलाती है तो रेखा खंड कहलाती है ठीक है एक बिंदू से प्रारम होकर अनंद तक जाने वाली रेखा क्या कहलाएगी तो रेखा खंड कहलाएगी ठीक है रेखा में कितने अंत बिंदू होते हैं तो कोई भी अंत बिंदू नहीं होते हैं ठीक है नेक्स्ट एक वर्ग में रेखा खंडों की संख्या कितनी होती है एक वर्ग में तो वर्ग आप देख पारे वर्ग इस तरह से होता है और इसमें कितने रेखा खंड है एक दो तीन चार चार रेखा खंड हो गया एक तिर्भूज में रेखा खंडों की संख्या कितनी होती है एक तिरबूज है, फिक है यह से तरह से तिरबूज है, इसमें रेखाखंड कıtने हैं 1, 2, 3, 3 रेखाखंड हो जाएंगे ठीक है तो 3 होगे तो इसमें जो ओप्सन होगा, आप two option number c उसको कर लिजगा एक star चीतर के रेखाखंडों की संख्या कितनी होती है तो स्टार चेतर में रेखा खंडों के संख्या कितनी होगी, दस होगी, जो स्टार बना होता है, इसी स्टार में आपको रेखा खंडों के संख्या पूछ रहा है, एक कौन जिसकी माप समकौन के कम हो, क्या कहलाएगा, एक कौन है, जिसकी माप समकौन, समकौन किसको बोलते है बच्चो 90 degree को समकोन बोलते हैं, जब भी कोई कोई 90 degree से छोटा हो जाएगा तो उसको हम लोग नियून कोन बोलते हैं, क्या बोलते हैं, नियून कोन बोलते हैं, 90 degree वाले कोन को क्या बोलते हैं, 90 degree से जो अधिक होगा उसको हम लोग अधिक कोन बोलेंगे, वह कोन जिसकी माप स समकोन से अधिक है, समकोन से अधिक का मतलब 90 डिग्री से अधिक है, तो वो क्या हो जाएगा, अधिक है तो अधिक कोन, याद रखिएगा, ठीक है, जब दो रेखा हैं, एक दूसरे से लमवत काटी है, तो कौन सा कोन बनेगा, समकोन बनेगा, यह देखिए, यह है रेखा, औ तो इस तरह से जब रहेगा तो कौन सा एंगल बन रहा है एक दूसरे पर खड़ा है तो यह 90 डिगरी को क्या बोलते हैं हम लोग समकौन बोलते हैं ठीक है यह चितर की स्कौन को दरसाया गया है देखिए अब यहां पर समझने वारी बात है यह आपका फोटो है इस फोटो को तरहां से देखिए इस फोटो को देखिये आपका समकौन है ठीक है लेकिन अगर आगर हमने ऐसे समकौन 먹고 कि कम होगा उसकी कभी गलती नहीं होगा इस चीतर में कौन को दरसा आहीं पताना है टो यह इस तरह से आपके कभी वह संगॉन का बूता जब यह एक दूसरे फे खड़ा होता इस ततरह से नहीं यह चोटा और यह और जो चोटा हो गया तो यह आप का द्यूंज झाता तो सीधा खड़ा रहतां तो समन कौन थीक है आप जैसे इस कितर में ध्यान से देखे, इस चितर में बुले ये कौन से कोन है, सम कोन है, बिल्कुल पता चल रहा है कि एक दूसरे पर खड़ा है, ठीक है, इसके बाद जो अगला सवल आप से पूछा गया, किस कोन की माफ होती है, तो नियून कोन की माफ होती है, सम कोन होगा, सम कोन 90 डिग्री तो 62 है, आखरी वाला को देखिए, 62 है तो 62 के बाद क्या आ जाएगा, 63 आ जाएगा, ये वाला अंसर हो जाएगा, 5, 6, 7 का परसारित रूप बताईए, परसारित का मतलब होता पहला देजिए, तो सबसे पहले 5 को देखिए, 5 लिखिएगा, अब 5 लिखिएगा, पांच लि आगे आपका अंसर, उप्सन नंबर A, उसी परकार से इसको परसारित कर लिजिएगा, 9 का लिख लिएगा, 9,000, 8 का फिर 800, 9 का फिर 90, फिर 2, यानि उप्सन नंबर C होगा, ठीक है, यहाँ पर B दिया, ये गलत दिया है, ठीक है, तो ये वाला अंसर हो जाएगा, उप्सन चीछ यहाँ पर एक चीछ चीछ चूड गया, यहां पर 90 होना चाहिए यहां पर 90 होना चाहिए इस तरह से आंसर आपका आएगा ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट में देखते हैं क्या है अगला सवाल में पूछा गया है बड़ा च्छोटा बड़ा च्छोटा का हमने बताया था कि यह मचली का मुह师 का यहां बड़ा च्छोटा यहां च्छे पर बड़ा को है छे हजार चारसो एक तीस या चारसो तीन चारसो एक तीस बड़ा है तो इसका मुझ खोल दीजेगा इधर ठीक है तुछ अब बोला है आपको आरो ही कर में सजाने के लिए आएगा आरो ही मतलब होता है बढ़ते हुआ यानि कि पहले छोटा फिर बढ़ा फि चोटा से बड़ा की ऊर जाएगा तो चोटा देखिए कहां परойти सो से स्टार्थ है यहां पर भी यहां प्र भी यहीं दोनों में सक औरके आट थीन आठ तीन के बद आट अंगे पिर 6 में जायेंगा ने जाये तो यह गलत हो घुआ यह औस सभी हो जाएत नंबर विस इस दे है जब बढ़ेगे छोटा से बड़ा की ओर जाएंगे तो सबसे भड़ा कहां जाएगा तो नो हजар वला सबसे전 संस्ट में आए Guru और य автомобasap Ad entertain यह होने पर यहीद दोनों में से को एंसर होने वाला है Exodus तो आप ध्यान देंगे छोटा से बड़ा पे छोटा सबसे छोटा इसमें देखली को नहीं सबसे छोटा 5 सबसे चोटा कौन है आपको बताइए तो इसमें जो है न सबसे छोटा आपको दिख रहा होगा अच्छा पहले रुख जाई यहां पर दिखते हैं एक दो तीन चार अंक का एक दो तीन चार तो यह जीदो क्यों दिया है ठीक है ना अब देखें यहीं में आप लोगों का गलबल होता है ठीक है छोड़ते हैं चल दिए समझ लेते हैं पहले आट सो पांच फिर पांच फिर साथ फिर थीन सो पांच ठीक है तो यह आप देखर है सीदा सीदा घट तल यहीं आपका आंज्सर ओजाएगा ठीक है नेक्स्ट है और रोही में बह्ता आपको तो इसमें आप समझ सकते हैं देखते हैं इसमें सबसे छोटा कों हैं जंतिता है mend Weg्षैन सोफाइन 乐िरभींन अब देखते हैं यहाँ पर देखे हैं आथ हजार वाला और नो हजार वाला दोनों तो है आपका बढ़ा हो गया ठीक है ना 9808 फिर 8808 फिर 7800 अलग तीस आप साथ हेर 508 ठीक है तो ऑप्सन नंबर सी आपका अंसर हो जाएगा ठीक है अगला सवल है हमारा कि 3104 में 140 में 3 का अस्थानी अमान आपको बताना है तो 3 का अस्थानी अमान बताने का मतलब है आपको एकाई दाही पढ़िए जिसे 3 1 4 0 इसम सेकला हजार हजार आया तो कितना हजार हो गया तीन पे रुखा तो तीन हजार कितना हजार हो गया तीन हजार हजार पे रुखा है तो इसका अस्थानी मन कितना हो जाएगा हजार पे आजाएगा ठीक है नेक्स्ट दू का अस्थानी मन आपको बताना है तो पढ़िए इसको 6-2-7-0 1 दाईं पढ़िए 1 दाईं सेकला क्या आया सेकला आया तो सेकला वाला अंसर आजाएगा option नमबर 375 को अंग में लिखेता है 375 सबसे पहले लाष्ट वाला जो होता है आप पच्छत्ता को लिखेता है आप देखिए आप 75 कहां में सेकला है नई 49 49 कैसे लिखते हैं इसी लिखते हैं देखिए कहां पर मैच कर रहा है देखिए यहीं पर मैच कर गिया तो यहीं अंसर हो गिया उत्ता दिमाग महीं लगाई आप ठीक है 1001 को सब्दों में लिखिए 1001 1001 ठीक है 1001 ओ Herman 1110 इसमें सो कोई भी नहीं ठीक है गलत दिया तो 1001 यहाँ पर यहाँ पर एक रहे गाוכेने लिखेगा डिक है नेक्स्त को सब्धों भी है तो ढ ignored नहीं है कई ढाई विस नहीं है यहां पर टी हाई आंसर को धियांट तो तूर में इनमें सबसे च्छोटी संख्या कौशची है582 से सबसे च्छोटी संख्यां कोई नमबर दो बनाना है इसांने के की सबसे च्छोटी संख्या इनले सबसे सबसे बड़ी संख्या कौन है तो ये वह ही नेक्स्ट अगला सब्सक्राइब कि अगला थ्री एट त्री एट नाइन सेवन और फूर थ्री टू बन को जोड़ क्या होगा इसका भी जोड़ बताना है इसका घटाना बताना है इसका जो है आपको घटाव बताना है इसको आप लोग को गुणा करना है ठीक है ना तो गुणा वाले उपर वाले सब गुणा था गुणा करके बता दीजेगा उसके बाद है कि 42 को दो से भाग देना है कि कोई भी चीज़ को दो से भाग देंगे ना तो वह बिल्क class देखकेये हैं चली के बाद जो भी सवाल देख रहे हैं गुना करिए तो आप लोग फोर लिख लिए गा ठीक है इसके छोटा वाले नंबर पर आपट नीचे निफमें को आप लोग आनसर आएगा आप लोग से दीजेगा धर से spiders कड़न आ पांच बार में इसका अंसर करता आप यहां लिगक दीजीएगा 20 सब्सक्राइब है तो यहां पर 10 नहीं होना चाहिए, ठीक यहां पर hardness यहां पर उस्ए होगा तो आप से पुछेगा कि यहां पर नहीं यहां पर क्या भराएगा सब्सक्राइब बीस कलम क colonies दो भाग आपसे पुछा है तो बीस कलम लिख दिजेगा एक का का जगा में गुणा का चिन दिजेगा एक बटा दो नीचे से उपर वाले को काट दिजेगा दो सिकड़ यह दस बार में अद दस गुणा एक मतलब क्या होईगा दस तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा आपका लगाने के लिए तो आप लोगगा करना है और इधर एक बटा दो है इसके आप कि यह को आप ले जाईगे ङूँद घानी साथ इंधर बड़ा आ इस तरफ बढ़ा आया याए एक बटा-दो की तरफ बढ़ा आया तो इधर